अदनान सामी का गाना दो आपने सुना है अर लिफ्ट करा दे लिफ्ट करा दे लिफ्ट करा दे ये बाद भी आप जानते हैं कि अदनान सहाब इतने बटनान खा चुके थे कि इनका वजन इतना बढ़ गया था कि कोई नहीं लिफ्ट नहीं कर सकता था तेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि एक देन इन्होंने मन बना लिया कि मैं खाना छोड़ दूँगा बजन पर कंट्रोल करूँगा यह कहानी बड़ी जजबाती है नहायती इमोशनल है बस मुझे बहुत खुशी हुई है कि यह जो एक सफर था मेरा यह मुकमिल हुआ है देखे हुआ यूँ कि अदनान समी के बजन को लेकर बहुत मजाख उड़ाते और चिंता में भी रहते लेकिन इनकी आवाज जिस तरह से यह प्यानों बजाते सब की मुझे ताला लग जाता लेकिन जब मोटापे की वज़े से आप खराद दिखते हैं इसलिए पतले हो जाएं ये बात सही नहीं बलकि इसलिए आपको पतला होना चाहिए क्योंकि मोटापा जान लेवा हो सकता है और एक दिन इनके पताजी ने इन से कहा कि अधनान खाना पीना छोड़ना होगा अधनान सहाब जो खाने पीने से बेन तहम महबबत करते थे जनून की हद तक जाकर पूरी टेबल साफ कर सकते थे इन्हें बात अजीब सी लगी इनके पता ने इन से कहा कि देख अधनान तु जो करना चाहता है कर लेकिन जिस तरह से तेरा बज़न बढ़ता जा रहा है ना जादे दिन चलेगा नहीं डॉक्टर्स को भी यही चिंता सता रही है अग्याद रखियो कि एक बाप के कंदे पे सबसे बड़ा बोज होता है अपने जवान बेटे का जनाजा बस ये मतोंने दियो कुछ कर नहीं तो अपने बाप के आँखों के सामने दम तोड़ देगा और वो मेरी जिन्दगी का सबसे बड़ा दुख होगा इन अलफाजों ने अद्नान समी पे ऐसा खासा असर डाला कि इन्होंने ठान लिया कि बाप को ये दुख नहीं देंगे और फिर गाना बजाना वो जजबा दिखाया जसे इनके पहचान और मशूर हुई बॉलिवुड की और भी एंटर्टेनिंग स्टोरी इस के लिए सबस्क्राइब करें पेश्ट्रीड रिपोर्टर